क्या आप यकीन करेंगे कि शिफ तांडव स्त्रोथ सुनाने वाले इस बच्चे की उम्र सिर्फ चार साल है। आज की पीडी अपने संस्कृती से दूर हो रही है। दूसी तरफ है पटना का ये छोटा सा बच्चा आकर्श जहा। आकर्श को संस्कृत के कई श्लोक मुजुबानियाद है। शिफ तांडव स्त्रोथ आकर्श को सबसे ज्यादा पसंद है। आयाची मिश्र द्वारा रचित बोल अहम जगदानन भी आकर्श को खूब भाता है। लोकन 18 ने आकर्श से बात की। ये बड़ा होकर पंडित बनना चाता है। चार साल की उम्र में जहां आजकल के बच्चे फोन और गेम्स की दुनिया में उल्जे रहते हैं तो वहीं आकर्श का ये कारनामा बड़ा सरानी है। लोक सब्सक्राप बडता है तो कि अत्यक्राइब रहरे अच ऱ्यवार्ट के लग्ता है। बाई बाई पुआ सर्माइए अच बोग्ता है। ऑने कि पल्ट है क्वाण लोग वल्हार्च वात वह ब्लक्स इसक लएवर कया इंगिड़ा अशी KAR tril की की तो हिंदु धर्म की इतनी सब चीजों को सिखाने के पीछे आकश के पिता का बड़ा हाथ है बता दे कि आकश के पिता डॉक्टर राघव नाज्जा स्वें संस्कृत विश्य से पीएजडी है आकश के पिता बताते हैं कि बच्चे को जिस शेत्र में रुची होगी उसमें पूरा परिवार आकश को सपोर्ट करता है पिता बताते हैं कि आकश को देव भाशा संस्कृत और मात्र भाशा मैथली का भी ज्यान है ये देखकर उन्हें गर्व होता है आकश पतना के कंकर बाग में रहता है फिलाल UKG क्लास में बढ़ता है आकश को ब्लॉक्स से खेलना काफी पसंद है इन सब के बीच इतनी कम उम्र में आकश अपनी इस कलास से सब का मन मुह लेता है लोकल 18 के लिए पतना से उद्धव क्रिश्न की रिपोर्ट